पी एम मोदी ने गुजरात को दी बड़ी सोगा द्वारका में किया भारत के सबसे लंबे केबल ब्रिज सुदर्शन सेतु का उधगाटन। सुदर्शन सेतु भारत का सबसे लंबा केबला धारित पुल है जो ओखा मुख्य भूमी और गुजरात में बेट द्वारका द्वीप को जोड़ता है पहले इसे सिगनेचर ब्रिज के नाम से जाना जाता था चुनावी साल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपने ग्रिह राज्य गुजरात को एक बड़ी और खास सौगाद दी है प्रधान मंत्री ने आज गुजरात में ओखा मुख्य भूमी और बेट द्वारका को जोडने वाले लगभग 2.32 किमी लंबे देश के सबसे लंबे केबल आधारित पुल सुदर्शन सेतू का उद्घाटन किया पहले इसे सिगनेचर ब्रिज के नाम से जाना जाता था लेकिन अब इस पुल का नाम बदल कर सुदर्शन सेतू या सुदर्शन ब्रिज कर दिया गया है बेट द्वारका ओखा बंदरगाह के पास एक द भीश मंदिर स्थित है सुदर्शन सेतू भारत का सबसे लंबा केबला धारित पुल है जो ओखा मुख्य भूमी और गुजरात में बेट द्वार का द्वीप को जोडता है पुल के उद्घाटन के दौरान प्रधान मंत्री मोधी के साथ गुजरात के मुख्य मंत्री पेंद्र पतेल भी मौजूद रहे अपने ड्रीम प्रोजेक्ट ओखा बेट द्वार का सिगनेचर ब्रिज के उद्घाटन से पहले प्रधान मंत्री मोधी ने कहा कि यहां गुजरात की विकास यात्रा के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर होगा प्रधान मंत्री मोधी ने सुदर्शन सेतू के उद्घाटन से पहले प्रविवार सुबा गुजरात के बेट द्वार का मंदिर में जाकर पूजा अर्चना भी की पीम मोधी ने शनिवार को एकस पर एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा था कल गुजरात के विकास पत के लिए एक खास दिन है उद्घा जो कनेक्टिविटी बढ़ाएगी आसान बनाएगा और यहां की दिव्यता को भी चार चांद लगा देगा जिसका सपना देखा जिसकी आधार सिला रखी उसको पूरा किया यही इश्वर रुपी जनता जनारदन के सेवक मोधी की गारंटी है शुदर्पन से तो सिर्फ एक सुविधा बर नहीं है बल्कि ए इंजिनियरिंग का भी कमाल है यह भारत का अब तक का सबसे लंबा केबल आधारित ब्रीज है इस पूल की एक और विशेत बात है इसमें जो शांदार लाइटिंग हुई है उसके लिए बिजली पूल पर लगे सोलर पैनल से ही जुटाई जाए यह धूत है बहुत ही सुदर है सुदर सुनी है उसे भी हुआ